Hello everyone, welcome to Anecdote Study Hub. मेरा नाम Abhishek है और आज की इस वीडियो में Class 12th Polity के फर्स्ट बुक समकालीन विश्व में राजनीति के जो फर्स्ट चैप्टर है जिसका नाम शीतयुद्ध का दौर है, Cold war era, उसके महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप्स के प्रश्नों को हल करेंगे। क्योंकि आपकी परीक्षा 1 फरवरी 2023 से शुरू होने वाली है और जिसमें कुछ ही दिन बचे हुए हैं, तो आप इस वीडियो के माध्यम से अपनी तैयारी को आंक सकते हैं कि आपकी जो तैयारी है कितना पानी में है, आपकी तैयारी कितने बेहतर ढंग से अभी तक हुई है। इस वीडियो में हम Part-1 को Cover करेंगे और बचे हुए जो प्रश्न होंगे, objectives होंगे, उनको Part-2 में पूर्णतः Complete कर लिया जाएगा। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध केवल कूटनीतिक उपायों द्वारा लड़ा गया? आपके ऑप्शन हैं ए प्रथम विश्व युद्ध, बी द्वितीय विश्व युद्ध, सी शीत युद्ध या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो जो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी शीत युद्ध। शीत युद्ध ऐसा युद्ध था केवल कूटनीतिक उपायों द्वारा लड़ा गया। इसमें प्लानिंग किए गए कि हम किस तरह से युद्ध को लड़ सकते हैं, लेकिन वास्तव में यह युद्ध हुआ नहीं। इसमें ना तो किसी प्रकार का गोली बंदूक चले, न बारूद छोड़े गए, या फिर जान माल की हानि भी इसमें बहुत कम ही हुई या फिर ना के बराबर हुई। तो यह केवल कूटनीतिक उपायों द्वारा लड़ा गया युद्ध था। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी शीत युद्ध। हमारा दूसरा प्रश्न है, इस युद्ध में ना तो कोई गोली चली और ना ही कोई घायल हुआ। अभी जस्ट मैंने इसका जिक्र किया था। आपके ऑप्शन है ए बक्सर का युद्ध, बी शीत युद्ध, सी भारत पाकिस्तान युद्ध या फिर डी रूस यूक्रेन युद्ध। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा शीत युद्ध। शीत युद्ध वैसा युद्ध था जिसमें ना तो कोई गोली चली और न ही कोई घायल हुआ, किसी भी प्रकार के जान माल की हानि नहीं हुई थी। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी शीत युद्ध। हमारा अगला प्रश्न है, शीत युद्ध के दौरान निम्न में से कौन से सैन्य संगठन बनाए गए थे? आपके ऑप्शन है ए नाटो, बी वार्सा, सी ए और बी दोनों अर्थात नाटो भी और वार्सा भी, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा शीत युद्ध के दौरान दोनों बनाए गए थे, नाटो और वार्सा दोनों। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों। आगे चलेंगे, अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संगठन को शांति का भागीदार, शांति का भागीदार कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए आसियान को, बी सार्क, सी वार्सा या फिर डी नाटो। तो शांति का भागीदार नाटो को कहा जाता है, जो अमेरिका के द्वारा बनाया गया था, 1949 में इसका गठन किया गया था। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी नाटो। आगे चलेंगे, कहता है नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई थी?
आपके ऑप्शन है ए 1955 में, बी उन्नीस सौ उनचास में, सी उन्नीस सौ सैंतालीस में या फिर डी उन्नीस सौ इक्यानवे में। नाटो की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ था। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 1949। आगे है, वार्सा पैक्ट का गठन किस वर्ष किया गया? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ उनचास, बी उन्नीस सौ बासठ, सी उन्नीस सौ पचपन या फिर डी उन्नीस सौ बयालीस। वार्सा पैक्ट का गठन किया गया था 1955 ईस्वी में। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1955, और यह सोवियत संघ के द्वारा इसका गठन किया गया था। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सैन्य संगठन अमेरिका के नेतृत्व में बनाया गया था? आपके ऑप्शन है A NATO, B Warsaw, C ASEAN या फिर डी यूरोपीय संघ। तो अमेरिका के नेतृत्व में बनाया गया सैन्य संगठन था नाटो। नाटो की स्थापना की गई थी, जिसका फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास के द्वारा, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को सोवियत अमेरिका के द्वारा बनाया गया था। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए नाटो। अगला प्रश्न है, वार्सा पैक्ट का गठन किस महाशक्ति के नेतृत्व में किया गया? अर्थात जो वार्सा पैक्ट है उसका संग उसको किसने बनाया था? आपके ऑप्शन है ए अमेरिका, बी सोवियत संघ, सी चीन या फिर डी ब्रिटेन। तो वार्सा पैक्ट का गठन किया गया था सोवियत संघ के द्वारा और नाटो के सदस्यों को पछाड़ने के लिए, उन्हें रोकने के लिए। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सोवियत संघ। अगला प्रश्न कहता है कि शीतयुद्ध के दौरान साम्यवाद को रोकने के लिए किस संगठन की स्थापना की गई थी? आपके ऑप्शन है A Warsaw, B ASEAN, C NATO या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो शीतयुद्ध के दौरान साम्यवाद को रोकने के लिए वार्सा का गठन किया गया था, सॉरी वार्सा का नहीं, नाटो का गठन किया गया था। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। लेकिन यही रहता कि शीतयुद्ध के दौरान पूंजीवाद को रोकने के लिए किस संगठन की स्थापना की गई थी, तो इसका सही उत्तर होता ऑप्शन ए। हालांकि प्रश्न में वैसा नहीं पूछा है, प्रश्न पूछा है कि शीतयुद्ध के दौरान साम्यवाद को रोकने के लिए किस संगठन की स्थापना की गई थी, तो आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी नाटो। आगे चलेंगे, हमारा दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नाटो का सदस्य नहीं है? आपके ऑप्शन है A Britain, B Norway, C France या फिर डी भारत। तो यहाँ पे देखें कि जो ब्रिटेन है नाटो का सदस्य है, नाटो का सदस्य था और अभी भी है। नॉर्वे, फ्रांस, ये तीनों जो हैं।
ये तीनों नाटो के सदस्य हैं और जो वर्तमान में भी नाटो भी वर्तमान है, हालांकि अभी वार्सा पैक्ट रहा नहीं, वो विघटित हो गया। इसमें जो भारत है, भारत इसका सदस्य नहीं है, क्योंकि भारत एक तटस्थ देश है, गुट निरपेक्षता की नीति अपनाए रखता है। तो इसका जो ऑप्शन डी है सही उत्तर होगा, भारत नाटो का सदस्य नहीं है। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन वार्सा पैक्ट का सदस्य देश नहीं है? आपके ऑप्शन है A Hungary, B Finland, C पूर्वी जर्मनी या फिर डी पोलैंड। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा, वार्सा पैक्ट का सदस्य नहीं है सॉरी फिनलैंड, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। यहाँ जो हंगरी है ये भी वार्सा पैक्ट का सदस्य है, अर्थात सोवियत खेमे में ये भी शामिल था। जो पूर्वी जर्मनी है, पूर्वी जर्मनी भी सोवियत खेमे में शामिल था, वार्सा पैक्ट का ये सदस्य है, और पोलैंड भी। यहाँ जो पूर्वी जर्मनी है ये दो भागों में विभक्त हो गया था, एक पूर्वी जर्मनी, एक पश्चिमी जर्मनी। ठीक है, तो जो पूर्वी जर्मनी था ये सोवियत खेमे में शामिल था और जो पश्चिमी जर्मनी था वो अमेरिका के खेमे में शामिल था, यूएसए के खेमे में शामिल था। ठीक है, आगे चलेंगे। अगला प्रश्न कहता है कि महाशक्तियों द्वारा छोटे देशों के साथ सैन्य गठबंधन बनाने के क्या कारण थे? अभी जो हमने देखे कि जो नाटो था और जो वार्सा पैक्ट था, ये दोनों महाशक्तियों के द्वारा बनाए गए सैन्य गठबंधन थे। तो ये सैन्य गठबंधन में छोटे छोटे देश भी शामिल होते थे। आखिर महाशक्तियां जो थीं अमेरिका और सोवियत संघ, ये छोटे देशों को अपने में शामिल क्यों रखती थी? आखिर इसके क्या कारण थे, आपको बताने हैं। आपके ऑप्शन है ए, युद्ध पर होने वाले खर्च को कम करना, बी, छोटे देशों के प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल करना, सी, छोटे देशों के भूभाग को सैनिक अड्डे में तब्दील करना, या फिर डी, इनमें से सभी। तो एक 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 करके देखें तो युद्ध पर होने वाले खर्च को ये कम करना चाहते थे, क्योंकि जो महाशक्तियाँ होते थे वो इतने बड़े युद्ध को, युद्ध के खर्चे को अकेले नहीं लेना चाहते थे। ये सोचते थे कि अगर हम छोटे देशों के साथ हिस्सेदारी करेंगे तो अपने जो खर्चा आएगा उन पर लाद देंगे, उन पर बोझ के रूप में डाल देंगे, और जो युद्ध पर होने वाले खर्चे होंगे उनसे उनकी भरपाई कराई जाएगी। एक कारण तो ये भी है, ऑप्शन ए तो सही है। आगे देखेंगे, बी कहता है कि छोटे देशों के प्राकृतिक संसाधनों का इस्तेमाल करना, ये भी बिल्कुल सही है। छोटे देशों में उत्पादित होने वाले जो उत्पा निकलते थे, कोयला निकलते थे, पेट्रोलियम जैसे अन्य प्राकृतिक संसाधनों पर महाशक्तियों का दबदबा था, उनका कब्जा था। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैसों पर को उन वे इस्तेमाल करते थे छोटे देशों के साथ। और सी देखें कि छोटे देशों के भूभाग को सैनिक अड्डे में तब्दील करना, ये भी बिल्कुल सही है। जो छोटे देशों के जो ज़मीन होते थे, जो भूभाग होते थे, उन पे अपने देश के सैनिक अड्डे लगाते थे, वहाँ अपने सैनिक को रख देते थे, ताकि अगर किसी दुश्मन देश से कोई अगर मुकाबला करना हो, युद्ध लड़ना हो, तो उस स्थिति में जल्दी से जल्दी वहाँ पहुँचा जा सके। तो ये तीनों ही फैक्ट जो हैं सही हैं। इस प्रकार इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी हो जाएगा।
आगे चलते हैं, निम्न में से कौन क्यूबा के भौगोलिक परिदृश्य का सही वर्णन करता है? आपके ऑप्शन है ए ऑस्ट्रेलिया के तट से लगा हुआ द्वीपीय देश, बी दक्षिण भारत के तट से लगा हुआ द्वीपीय देश, सी अमेरिका के तट से लगा हुआ द्वीपीय देश, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले समझिए कि जो क्यूबा है वो क्यूबा है अमेरिका के तट से लगा हुआ देश है। तो वही पूछ रहा है कि उसका जो भौगोलिक परिदृश्य, भौगोलिक परिदृश्य में यही होता है कि आपको मैप के नक्शे पर बताना है कि जो क्यूबा है कहाँ पे है। आपके चार विकल्प दिए हुए थे, तो मैंने बता ही दिया कि जो क्यूबा है वो अमेरिका के तट से लगा हुआ एक छोटा सा द्वीपीय देश है जो चारों ओर से समुद्रों से घिरा हुआ है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, अमेरिका के तट से लगा हुआ द्वीपीय देश। आगे चलेंगे, उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान क्यूबा के राष्ट्रपति कौन थे? आपके ऑप्शन है A John F Kennedy, B Fidel Castro, C Nikita Khrushchev या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो उन्नीस सौ बासठ के दौरान क्यूबा मिसाइल संकट हुआ और उस समय क्यूबा के जो राष्ट्रपति थे फिदेल कास्त्रो थे, फिदेल कास्त्रो थे। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। आगे चलेंगे, उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान सोवियत संघ के राष्ट्रपति कौन थे? अभी फिलहाल इसके जस्ट पीछे पूछा कि जो क्यूबा था क्यूबा के राष्ट्रपति कौन थे, लेकिन यहाँ पूछ रहा है कि सोवियत संघ के राष्ट्रपति कौन थे। आपके विकल्प हैं A Nikita Khrushchev, B John F Kennedy, C Fidel Castro या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा Nikita Khrushchev. Nikita Khrushchev Cuba missile संकट के दौरान सोवियत संघ के राष्ट्रपति थे। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। आगे चलेंगे, क्यूबा पर निम्न में से किसका शासन था? आपको बताना है ए साम्यवादियों का, बी पूंजीवादियों का, सी ए और बी दोनों का, अर्थात पूंजीवादियों का भी और साम्यवादियों का भी, दोनों का, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो जो क्यूबा था, जो अमेरिका के तट से लगा हुआ क्यूबा एक द्वीपीय देश है, उस क्यूबा पर शासन था साम्यवादियों का, क्योंकि जो अमेरिका है, सॉरी जो सोवियत संघ है एक साम्यवादी देश था और अमेरिका एक पूंजीवादी देश था। तो जो क्यूबा है उस पर साम्यवादियों का शासन था, अमेरिका इससे सोवियत संघ से ज़्यादा इनकी गहरी दोस्ती थी। इस प्रकार का इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, साम्यवादियों का क्यूबा पर शासन था। अगला प्रश्न कहता है कि क्यूबा का मिसाइल संकट किस वर्ष हुआ? ए उन्नीस सौ चौवन में, बी उन्नीस सौ पैंतालीस, सी उन्नीस सौ बासठ या फिर डी उन्नीस सौ इक्यानवे। तो जो क्यूबा का मिसाइल संकट है, हम इतनी देर से चर्चा करते आ रहे हैं कि जो क्यूबा का मिसाइल संकट है 1962 में हुआ था, उन्नीस सौ बासठ में क्यूबा का मिसाइल संकट हुआ।
इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1962, उन्नीस सौ बासठ। आगे चलेंगे, निम्न में से कौन सी महाशक्ति क्यूबा को वित्तीय तथा कूटनीतिक सहायता देता था? यह महाशक्ति कहने का तात्पर्य एक देश है, बहुत विशाल देश जो महाशक्ति है, उसके बाद बहुत बड़ी आर्थिक व्यवस्था है, इसलिए उसको महाशक्ति कहा जा रहा है। तो पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सी महाशक्ति क्यूबा को वित्तीय तथा कूटनीतिक सहायता देता था? उस दौरान दो ही महाशक्तियां थीं, या तो अमेरिका या फिर सोवियत संघ। तो पूछ रहा है ए अमेरिका, बी सोवियत संघ, सी कनाडा या फिर डी चीन। क्योंकि मैंने बताया कि उस समय दो ही महाशक्तियां थी, तो चीन और कनाडा तो होगा नहीं, इसको इस तरह से काट देते हैं। अब बचा अमेरिका और सोवियत संघ। तो क्यूबा में हमने पीछे पढ़ा कि क्यूबा की दोस्ती थी सोवियत संघ से, तो सोवियत संघ ही क्यूबा में वित्तीय तथा कूटनीतिक सहायता देता था। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कहता है उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? आपके ऑप्शन है A Fidel Castro, B Nikita Khrushchev, C John F Kennedy या फिर डी इनमें से कोई नहीं। उन्नीस सौ बासठ के क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी थे। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा option C John F Kennedy. अगला प्रश्न है, सोवियत संघ द्वारा परमाणु हथियार तैनात करने की भनक अमेरिकियों को कितने हफ्ते बाद लगी? सोवियत संघ जो था क्यूबा में अपने परमाणु हथियारों को तैनात कर दिया था और इसकी भनक अमेरिका वासियों को नहीं लगी थी, एक कुछ हफ्ते बाद लगी थी। तो वही पूछ रहा है कि कितने हफ्ते बाद इसकी सूचना मिली अमेरिका वासियों को? ए सात हफ्ते बाद, बी पाँच हफ्ते बाद, सी तीन हफ्ते बाद या फिर डी दो हफ्ते बाद। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी तीन हफ्ते बाद। तीन हफ्ते बाद अमेरिकियों को जाकर यह पता लगा कि जो सोवियत संघ है उसने क्यूबा के पास परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी हैं और कभी भी हमला अमेरिका पर कर सकता है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। आगे चलेंगे, अंतिम प्रश्न है, शीतयुद्ध का चरम बिंदु किसे माना जाता है? आपके ऑप्शन है ए द्वितीय विश्व युद्ध को, बी क्यूबा मिसाइल संकट को, सी सोवियत संघ का पतन को या फिर डी इनमें से सभी को। तो जो शीतयुद्ध का चरम बिंदु है उसे माना जाता है क्यूबा मिसाइल संकट, जो उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। क्यूबा मिसाइल संकट को शीतयुद्ध का चरम बिंदु माना जाता है। इस प्रकार इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। यहाँ पे हमारा वीडियो खत्म होता है और इसमें बाईस महत्वपूर्ण objectives थे। इनको आप नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करके एक एक करके लिख सकते हैं इनको। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपकी परीक्षा में पूछ सीधे पूछ लिए जाएंगे। यहाँ पे हमारा वीडियो खत्म होता है। अगला जो पार्ट वन पार्ट टू होगा, ये तो Part-1 है, Part-2 होगा जो अगले वीडियो में आएगा, उसमें भी ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे।
तो यहाँ पे हमारा वीडियो खत्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, अगर हमारा पहला वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपके पास जाती रहे। So that's all for today. Stay you for next episode. Thanks for watching, have a great day.